अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है मोहम्मद अरसलान और endnote की वीडियो सीरीज़ की इस वीडियो में हम देखेंगे कि कैसे हम अपनी endnote की लाइब्रेरी और रेफरेंस को मैनेज और ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल ग्रुप्स। आप ग्रुपिंग के थ्रू आप अपनी लाइब्रेरी को सबसेट में ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल, आप एक रिव्यू पेपर लिख रहे हैं और उस रिव्यू पेपर के लिए आप डिफरेंट डेटाबेसेस से जो है रेफरेंसेस जो है कलेक्ट कर रहे हैं और उन रेफरेंसेस को आप अपनी लाइब्रेरी में हर डेटाबेस के डिफरेंट सबसेट बना के ऑर्गेनाइज कर सकते हैं और अच्छे तरीके से मैनेज कर सकते हैं। और उसके बाद आप स्मार्ट ग्रुप भी बना सकते हैं और आप डिफरेंट ग्रुप्स के जो है एक अलग से ग्रुप भी बना सकते हैं। डिफरेंट ग्रुप जो पहले बने होंगे, आपने बनाए होंगे, उसका, उसकी बेस पे जो है अलग से एक ग्रुप भी बना सकते हैं। और उसके बाद जो नेक्स्ट काम हमने करना है वो है फाइंड डुप्लीकेट्स। आपने जो है डिफरेंट डेटाबेसेस जो कलेक्ट किए होंगे रेफरेंसेस, उनको मर्ज करके फिर आपने फाइंड डुप्लीकेट के ऑप्शन से आपने जो है उसके डुप्लीकेट्स रिमूव कर देने हैं। फिर एंड में मैं आपको बताऊंगा कि आपने अपने रेफरेंस के फुल टेक्स्ट कैसे फाइंड करने हैं विद इन endnote लाइब्रेरी और फिर उसके बाद उसको कैसे अटैच करना है। तो चलें चलते हैं हम डेमो की तरफ। सबसे पहले हम जो है डिफरेंट डेटाबेसेस से रेफरेंसेस को कलेक्ट कर लेंगे और उसके बाद फिर उसको हम ऑर्गेनाइज करेंगे विद इन endnote लाइब्रेरी। तो मैं क्या करता हूँ कि डेटाबेसेस के जो सर्च इंजन होते हैं वो कीवर्ड की लैंग्वेज को अंडरस्टैंड करते हैं। तो आपने जो अपना रिव्यू पेपर लिख रहे हैं उसकी बेस पे आपने अपने जो है कीवर्ड्स वो डिज़ाइन कर लेने हैं और उसके बाद आपने डेटाबेस के सर्च इंजन में उसको सर्च करना है। तो आपके कीवर्ड आपको बताएंगे कि आपका जो है रिव्यू पेपर कितना एफिशिएंट होने जा रहा है या नहीं होने जा रहा। तो मैं first of all web of sciences पे जाता हूँ, इनका डेटाबेस है, और उसके बाद जो है एडवांस पे क्लिक करूँगा और यहाँ पे मेरे जो है ऑलरेडी एक रिव्यू पेपर है, उसके कीवर्ड जो है डिज़ाइन किए हुए हैं। तो मैं जो है आपने भी अपने जो है रिव्यू पेपर जो है उनके हिसाब से जो है डिज़ाइन कर लेने कीवर्ड्स ऐसे। यहाँ पे मैंने बायोचार, आर्सेनिक, लेड, सॉइल, इनके दरमियान मैंने जो है एंड ऑपरेटर का जो है यूज़ किया है और इसके बाद मैं इनको जो है टाइटल में देख रहा हूँ, एब्स्ट्रैक्ट में देख रहा हूँ और कीवर्ड में देख रहा हूँ पेपर के।
तो आपने जो है ऐसे ही इनको डिज़ाइन कर लेना है। पहले आपने टाइटल यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। टाइटल सेलेक्ट करने के बाद आपने कीवर्ड अपने पेस्ट करने हैं और उसको ऐड क्यूरी कर देना है। उसके बाद आपने एब्स्ट्रैक्ट को सेम करना है। यहाँ पे आपने आर ऑपरेटर चूज़ कर लेना है। यहाँ से आप एंड और और नॉट यूज़ कर सकते हैं। आपने यहाँ पे और यूज़ चूज़ कर लेना है। और उसके बाद एंड में आपने जो है ऑथर कीवर्ड्स, क्योंकि हम जो यूजुअली जो है टाइटल, एब्स्ट्रैक्ट और कीवर्ड की बेस पे जो है सर्च करते हैं डिफरेंट डेटाबेसेस में से, तो इसको मैंने ऐड क्वेरी कर दिया और इसको मैं सर्च करूँगा। सर्च करने के बाद मेरे पास 55 आर्टिकल आ रहे हैं। तो आप यहाँ से स्पेसिफाई कर सकते हैं कि आप जो है इसको कैसे रिफ़ाइन करना चाहते हैं अपनी सर्च को। मैं यहाँ पे जो है रिसर्च और रिव्यू पेपर की बेस पे जो है डाटा को कलेक्ट करूँगा और आप यहाँ से लैंग्वेज भी सिलेक्ट कर सकते हैं। इस वक्त मेरे पास सिर्फ इंग्लिश लैंग्वेज आ रही हैं 55 आर्टिकल्स। अगर आपके कोई और लैंग्वेज में आ रहे हैं तो आपने उसको भी रिफ़ाइन कर लेना है। तो यहाँ से मैं जो है डॉक्यूमेंट टाइप में जो है आर्टिकल की बेस पे और रिव्यू की बेस पे अलग-अलग से यहाँ से जो है रिज फाइल को डाउनलोड कर लूँगा। तो आर्टिकल पे आर्टिकल को सिलेक्ट करके मैं इसको रिफ़ाइन करता हूँ। रिफ़ाइन करने के बाद मैं सेलेक्ट ऑल करता हूँ और इसको मैं है रिज फाइल में एक्सपोर्ट कर देता हूँ विद ऑल रिकॉर्ड। और इसको जो है मैं सेव कर लूँगा अपने जो डेस्कटॉप के endnote फोल्डर में, और जो हमने फर्स्ट वीडियो से बनाया हुआ तो इसमें जो है एक मैं डाटा बेसिस का फोल्डर बना लूँगा और इसमें जितने डाटा बेसिस से मैं डाउनलोड कर रहा हूँ आर्टिकल्स तो उसका मैं अलग-अलग से फोल्डर बना लूँगा और इसके अंदर जो है मैं ये इसको रीनेम कर दूँगा ए आर के नाम से, मतलब आर्टिकल। अगर आप डिफरेंट ट्रीटमेंट पे काम कर रहे हैं और डिफरेंट ट्रीटमेंट का आप अलग-अलग से रिसर्च आर्टिकल का डेटा डाउनलोड कर रहे हैं तो आप आ, इनको रीनेम कर सकते हैं उन ट्रीटमेंट के नाम पे। तो मैं इसको जो है सेव कर लूँगा यहाँ से और इसके बाद जो है मैं यहाँ पे जो है रिव्यू आर्टिकल की बेस पे मैं इसको रिफाइन कर लूँगा। Select all and then export to RIS file with all record, और इसको मैं सेव कर लूँगा और इसको मैं फिर रीनेम कर दूँगा आर ई के नाम से रिव्यू आर्टिकल। ले जी, हमारे जो है वेब ऑफ साइंसेस का जो है डेटा कलेक्ट हो गया है। और इसके बाद आपने ऐसे ही जो है साइंस डायरेक्ट का जो है कलेक्ट कर लेना है on the basis of research and review article. आपने ऐसे ही इसके जो है सर्च इंजन में टाइटल, एब्स्ट्रैक्ट और कीवर्ड की बेस पे आपने ये सर्च कर लेने हैं और आपने जो है डिफरेंट इसके डाटा डाउनलोड कर लेने हैं रिसर्च और रिव्यू की बेस पे। और स्कोपस के लिए आप सेम ही चीज़ करेंगे। इसका भी आपने जो है डॉक्यूमेंट टाइप में रिव्यू और जो है रिसर्च की बेस पे आपने कर लेने डाउनलोड। और उसके बाद जो है आपने जो गूगल स्कॉलर गूगल स्कॉलर में भी आपने सेम काम कर लेना। और इधर भी आपने जो है रिव्यू और रिसर्च आर्टिकल की बेस पे आपने डाउनलोड कर लेने हैं। इसका थोड़ा सा ट्रिकी पार्ट है, मैंने एक और वीडियो में ये एक्सप्लेन किया हुआ है कि आपने कैसे डाउनलोड करना है ये सारा कुछ। तो इसके बाद मेरे पास जो है सारे डेटाबेसेस का डेटा जो है यहाँ पे कलेक्ट हो चुका है आर्टिकल और रिव्यू की बेस पे। तो अब हम जो है अपनी endnote की जो लाइब्रेरी जो हमने शुरू में क्रिएट की थी वो ओपन कर लेंगे। उसमें जो है आपने आप ग्रुप बनाना शुरू करना है। आपको साइड बार पे ये जो है ग्रुप का ऑप्शन मिल रहा होगा, आपने इस पर राइट क्लिक करना है। आप यहाँ से भी जाके ग्रुपिंग ग्रुप बना सकते हैं डिफरेंट, पर जो बेस्ट प्रैक्टिस है आपने यहाँ पे जो है राइट क्लिक करके क्रिएट ग्रुप सेट पे क्लिक करना है और आपने इसको रीनेम कर देना है वेब ऑफ साइंसेस के नाम से, यानी कि उस डेटाबेस का जो डाटा होगा हम, हम इधर इंपोर्ट करेंगे। और इंपोर्ट तो हम पूरी लाइब्रेरी में करेंगे, पर उसको जो है इधर हम मैनेज करेंगे। और इसके बाद आपने इसमें जो है सब ग्रुप जो है वो क्रिएट कर लेने। तो मैं जो है यहाँ पे रिव्यू का एक जो है सब ग्रुप वो क्रिएट करता हूँ और उसके बाद मैं रिसर्च का क्रिएट कर लेता हूँ। और इसी तरह आपने दूसरे डिफरेंट डेटाबेसेस के क्रिएट कर लेने। ले जी, अब हम जो है इसमें इंपोर्ट करना शुरू करते हैं अपना डाटा। तो उसके लिए जो है मैं डेटाबेसेस पे क्लिक करूँगा। पहले जो है मैं वेब ऑफ साइंसेस से स्टार्ट करूँगा। वेब ऑफ साइंसेस का जो है आर्टिकल का डाटा मैं उस पर डबल क्लिक करूँगा। तो मेरे पास ये जो है यहाँ पे इंपोर्ट रेफरेंस में जो 49 वो आर्टिकल होंगे वो आ जाएंगे। इनको मैंने कंट्रोल ऑल करके सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करके मैंने इनको जो है ड्रैग एंड ड्रॉप कर देना है वेब ऑफ साइंसेस के सब फोल्डर में। आप जो है इसको राइट क्लिक करके और यहाँ से ऐड रेफरेंस टू में आप वेब ऑफ साइंसेज के रिसर्च में भी यहाँ से आ, कर सकते हैं, पर जो बेस्ट बेस्ट प्रैक्टिस मैं समझता हूँ कि वो ये है कि आप इसको ड्रैग एंड ड्रॉप कर दें। तो उसके बाद जो है हम रिव्यू आर्टिकल को देख लेते हैं। मेरे पास ये तीन थे, कंट्रोल ऑल। नेक्स्ट हम स्कोपस का करेंगे, कंट्रोल ऑल। ले जी, ये मेरे पास जो है सारे डेटाबेसेस का डाटा मैंने इंपोर्ट कर लिया है। डिफरेंट सब ग्रुप में भी मैंने इसको डाल दिया है। और उसके बाद आप देखें मेरे पास ऑल रेफरेंस 322 है। अब हमने इन सब डेटाबेसेस को मर्ज करना है। मैं यहाँ पे एक और सब ग्रुप सेट बनाता हूँ और उसका नाम मैं रख देता हूँ डुप्लीकेट्स। और उसके बाद मैं यहाँ पे जो है एक ग्रुप बनाता हूँ रिसर्च के नाम से, और जो है हर आर्टिकल का जो आ, हर डेटाबेसेस का जो है रिसर्च का फोल्डर वहाँ से मैं जो है ड्रैग एंड ड्रॉप कर दूँगा यहाँ पे डुप्लीकेट में।
ले जी, मेरे पास जो रिसर्च आर्टिकल है वो 298 आ गए हैं। अब हमने इनमें से जो है डुप्लीकेट रिमूव करने हैं। डुप्लीकेट रिमूव करने से पहले जो है आपने प्रेफरेंसेस में जाना है। प्रेफरेंसेस में जाने के बाद आपने डुप्लीकेट पे क्लिक करना है और यहाँ से आपने टाइटल और ईयर सेलेक्ट करके अप्लाई कर देना है और ओके कर देना है। हम जो है टाइटल और ईयर की बेस पे डुप्लीकेट फाइंड करेंगे। तो आपने कंट्रोल आल करके सब कुछ सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ पे लाइब्रेरी में जाएंगे, फाइंड डुप्लीकेट का ऑप्शन होगा आपके पास, आपने उस पर क्लिक करना है। तो आपने यहाँ से इसको कैंसिल कर देना है और आपके पास जो है वन हंड्रेड एंड सेवन जो डुप्लीकेट्स हैं, आपने सिंपली क्या करना है, उनको ड्रैग एंड ड्रॉप कर देना है ट्रैश में। और आपके पास जो रिमेनिंग आर्टिकल है वो 298 में से आपके पास 236 बच जाएंगे, बाकी आपके रिमूव हो जाएंगे। यहाँ पे आपका डुप्लीकेट का काम ख़त्म हो जाता है। इसके बाद हम देखेंगे कि हम जो है फुल टेक्स्ट कैसे फाइंड कर सकते हैं अपने आर्टिकल्स का। आपने जो है जब भी फुल टेक्स्ट फाइंड करना है तो आपने लेस देन 100 जो है पेपर सेलेक्ट, यहाँ से रेफरेंस सेलेक्ट करके उनका जो है आपने फाइंड करना है। अगर मोर देन करेंगे तो आपका जो है endnote क्रैश होने का ख़तरा होता है। तो मैं यहाँ से जो है अपने फर्स्ट मे बी जो है टेन आर्टिकल्स उनका जो है फाइंड कर लेता हूँ। इस पर मैं राइट क्लिक करूँगा और यहाँ पे फाइंड फुल टेक्स्ट पे क्लिक करूँगा। तो यहाँ पे जो है मेरा प्रोसेस सर्चिंग का स्टार्ट हो जाएगा और अगर किसी की पीडीएफ अवेलेबल है किसी आर्टिकल की तो वो मुझे यहाँ पे मिल जाएगी। अगर उसका सिर्फ जो है यूआरएल ओपन एक्सेस है और उसका यूआरएल अवेलेबल है सिर्फ तो वो मुझे मिल जाएगा। अगर उसका कुछ भी अवेलेबल नहीं है तो वो not found में चला जाएगा। तो I think almost all जो है वो not found में चले गए। यहाँ पे जो है ऑलरेडी जो मैंने सर्च किया था हमने पिछली दफ़ा, उसके मेरे पास तीन जो है ये पड़े हुए रेफरेंस विद पीडीएफ और जो यूआरएल है वहाँ पे आपको सिर्फ जो है सिर्फ इसका यूआरएल गिवन होगा पेपर का। आप डायरेक्ट उस वेबसाइट पे जाके वो पेपर को डाउनलोड करके इसके साथ उसकी पीडीएफ को अटैच कर सकते हैं। और इसके बाद है अगर यहाँ पे आपकी एक दफ़ा पीडीएफ अटैच हो गई इसके साथ तो ये ऑटोमेटिकली जो है आपकी विद ऑल रेफरेंस में भी आ जाएगी पीडीएफ। आप ये देखें कि मेरी हर आर्टिकल की पीडीएफ जो है यहाँ पे अटैच होगी। सब ग्रुप में भी अगर ये होंगे आर्टिकल तो वहाँ पे भी ये पीडीएफ ऑटोमेटिकली अटैच हो जाती है। और ये आपका जो है फोल्डर endnote का उसमें एक फोल्डर बना होगा डॉट डाटा के नाम से, उसमें जो है इनकी जो है पीडीएफ जो है वो ऑटोमेटिकली यहाँ पे आ जाती हैं। तो आपने मैनुअली कैसे अटैच करनी है पीडीएफ, तो उसका मैं बता देता हूँ। आपने जो है आ, हर जो है रेफरेंस के साथ उसका डीओआई नंबर जो है गिवन होता है, तो आपने जो है उस डीओआई नंबर को कॉपी करना है। आप डायरेक्ट इसको गूगल सर्च में भी जाके पेस्ट करेंगे आपको मिल जाएगा। फिर आपको उधर क्लिक करके जो है वेबसाइट खोलनी पड़ेगी। तो आप जो है डायरेक्ट ही एक लिंक है मेरे पास वेबसाइट का D X dot D O I dot O R G. आप इसमें जो है अपना डी ओ आई पुट करें और गो पे क्लिक करें तो आपके पास डायरेक्टली वो जहाँ पे आर्टिकल मौजूद होगा, जहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं, उसका आपको लिंक मिल जाएगा। तो ये अभी पेड है, तो मैं किसी और आर्टिकल का डी ओ I try कर लेता हूँ। यहाँ से मैं जो है नेक्स्ट आर्टिकल जो है उसका डी ओ आई जो है कॉपी करूँगा और उसके बाद यहाँ पे पेस्ट कर दूँगा और इसको मैं सर्च करूँगा। और यहाँ से जो है आप इसकी पीडीएफ, अगर आपके पास एक्सेस है साइंस ट्रैक की, तो आप यहाँ से इसकी पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड करने के बाद आप इसको सेव करेंगे और आप अपने उसी endnote के फोल्डर में जो है एक फोल्डर बना लेंगे पीडीएफ के नाम से। आप जो है इसमें पीडीएफ सेव करते जाएंगे, नंबरिंग दे के आप उसके नाम से भी सेव कर सकते हैं। और इसके बाद जो है इसको सेव करें और आप इसको जाके यहाँ पे पीडीएफ पे क्लिक करके इसको पे अटैच कर सकते हैं। और उससे भी पहले आपने क्या करना है, आपने प्रेफरेंसेस में जाना है। तो प्रेफरेंसेस में जाके आपने पीडीएफ हैंडलिंग पे क्लिक करना है और आपने यहाँ पे जो है डोंट रीनेम पे क्लिक सेलेक्ट हुआ होगा ऑलरेडी, तो आपने टाइटल पे क्लिक कर देना है कि जब भी आप कोई पीडीएफ इंपोर्ट करें, अटैच करें, तो उसका जो है ऑलरेडी ऑटोमेटिकली जो है टाइटल चेंज हो जाए, तो आप इसको ओके कर दें अप्लाई करके। और उसके बाद यहाँ से जो है इसमें पीडीएफ अटैच करें। तो मैंने वन के नाम से सेव की हुई थी पीडीएफ, तो उसको मैं यहाँ पे ओपन कर लूँगा और आपने वापस एडिट पे जाना और सेव पे क्लिक कर देना। तो आप देखेंगे कि इसका ऑटोमेटिकली जो है रीनेम हो गया टाइटल की बेस पे।
और इसके अलावा अगर आप अपने रेफरेंसेस के साथ कोई और चीज़ अटैच करना चाहते हैं, जैसे पीपीटी हो गया, कोई नोट हो गए या फिर कोई और चीज़ डॉक्यूमेंट, वर्ड डॉक्यूमेंट वगैरह, तो आप जो है यहाँ पे एडिट पे क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद यहाँ पे अटैच फाइल में जाके आप इसमें डिफरेंट जो है अप टू 45 फाइल्स जो हैं आप इसके साथ अटैच कर सकते हैं। कोई भी हो, पीपीटी हो, डॉक हो, कोई भी फॉर्मेट हो, आप यहाँ पे अटैच कर सकते हैं। लीजिए यहाँ पे कंप्लीट होता है फुल टेक्स्ट फाइंड वाला जो है पोर्शन और पीडीएफ अटैच वाला भी। तो इसके बाद अगर आप अपनी जो है लाइब्रेरी का बैकअप बनाना चाहते हैं या अपने किसी फ्रेंड या कलीग के साथ शेयर करना चाहते हैं तो आप जो है यहाँ से compress library dot E N L X पे क्लिक करेंगे और यहाँ से आप जो है विद अटैचमेंट और विदाउट अटैचमेंट भी कंप्रेस कर सकते हैं। और उसके बाद आपने यहाँ से रेफरेंस सेलेक्ट करके भी आप कंप्रेस कर सकते हैं और उसके बाद आप जो है ग्रुप की बेस पे भी इसको कंप्रेस कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे ऑल लाइब्रेरी पे क्लिक करता हूँ और उसके बाद विद अटैचमेंट क्लिक करता हूँ, नेक्स्ट पे क्लिक करता हूँ और मैं इसको अपने जो है endnote के फोल्डर में यहाँ पे एक डिफरेंट फोल्डर बना के इसको मैं रीनेम कर देता हूँ बैकअप के नाम से और आप इसको रीनेम कर सकते हैं किसी भी आपका जो स्टडी कर रहे हैं उसके नाम से। मैं यहाँ पे बैकअप लिख देता हूँ अभी फ़िलहाल के लिए और मैं यहाँ पे इसको सेव कर लूँगा। तो ये मेरी लाइब्रेरी का बैकअप बन गया। जब आप इसको दोबारा से ओपन करेंगे आपके पास जो है डॉट ई एन एल के नाम से एक फ़ाइल बनेगी और एक फोल्डर बनेगा डॉट डाटा के नाम से। तो इसको ओपन करने के बाद आप जो है जो पीडीएफ होगी या फिर कोई भी डाटा होगा वो आपको मिल सकेगा इस फोल्डर के अंदर। तो आप इसको अपने फ्रेंड्स के साथ और कलीग्स के साथ भी शेयर कर सकते हैं और इसको आप बैकअप करके रख सकते हैं अपने पास। और एंड में जो है मैं आपको बताऊंगा कि आप जो है कैसे अपने जो रेफरेंस लिस्ट है इसको एक्सेल में कॉपी कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको जो है टूल में आउटपुट स्टाइल में जाके एक न्यू स्टाइल बनाना पड़ेगा। न्यू स्टाइल को ओपन करने के बाद मैं यहाँ टेम्पलेट में जाऊँगा और यहाँ से मैं जो है सिलेक्ट करूँगा कि मैं क्या-क्या चीज़ें चाहता हूँ अपने एक्सेल की फ़ाइल में। तो मैं यहाँ पे first of all author select कर लेता हूँ, उसके बाद मैं यहाँ पे टैब पे क्लिक करूँगा। टैब पे क्लिक करने के बाद मैं यहाँ से जो है टाइटल सेलेक्ट कर लेता हूँ। टाइटल सेलेक्ट करने के बाद मैं यहाँ पे टैब पे क्लिक करूँगा। टैब पे क्लिक करने के बाद मैं यहाँ पे सिलेक्ट कर लेता हूँ कोई और चीज़, जैसे जैसे कि ईयर। और इसके बाद जो है मैं यहाँ से इसको क्लोज़ करूँगा। क्लोज़ करने से पहले मैं इसको सेव कर दूँगा और आप इसको जो है रीनेम कर दें किसी भी नाम से। मैं यहाँ पे इसको न्यू के नाम से रीनेम कर देता हूँ, इसको सेव कर लेता हूँ। आपने फिर जो है टूल्स में जाना है। टूल्स में जाने के बाद आप आउटपुट स्टाइल, आपको यहाँ पे कोई न्यू आउटपुट स्टाइल नज़र नहीं आ रहा होगा तो आपने जो है ओपन स्टाइल मैनेजर पे जाना है और आपने यहाँ पे जो है न्यू के नाम से जो है वो देख लेना। ये मेरे पास आउटपुट स्टाइल यहाँ पे न्यू के नाम से है तो मैं इसको यहाँ से सिलेक्ट करूँगा और यहाँ से मैं इसको कैंसिल करके तो आउटपुट स्टाइल में दोबारा जाऊँगा। तो यहाँ पे मेरे पास ये देखें न्यू के नाम से स्टाइल आ चुका है। और उसके बाद यहाँ पे जो है मुझे जितने आर्टिकल को एक्सेल में कॉपी करना होगा तो मैं सिलेक्ट कर लूँगा। मैं यहाँ पे सिलेक्ट ऑल कर लेता हूँ। उसके बाद आपने राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करने के बाद आपने कॉपी फॉर्मेटेड रेफरेंस पे क्लिक करना है। तो आपके पास जो है ये फॉर्मेट का, तो आपके पास जो है ये सारे रेफरेंस कॉपी हो चुके होंगे। आपने जो है इसके बाद ओपन कर लेना है एक्सेल। एक्सेल ओपन करने के बाद यहाँ पे न्यू वर्कबुक पे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पे जो है मे बी सेकंड कॉलम और ये यहाँ पे आप सीरियल नंबर दे सकते हैं। यहाँ पे आप जो है उनके नेम दे सकते हैं कि आपने क्या क्या कॉपी किया। तो आप जो है सेकंड कॉलम और सेकंड रो पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे कंट्रोल वी कर देंगे तो आप देख सकेंगे कि आपके पास ये ऑथर्स के आ गए सारे नाम और उसके बाद टाइटल आ गए हैं, उसके बाद ईयर आ गए हैं। तो आप जो जो भी सिलेक्ट करेंगे आपके पास यहाँ पे एक्सेल की फ़ाइल में आता जाएगा और आप उसको सेव कर सकते हैं। ले जी, इस वीडियो के लिए इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जिसमें हम देखेंगे कि हमने कैसे इंटीग्रेट करना है endnote को विद माइक्रोसॉफ्ट वर्ड के साथ और फिर कैसे आपने जो है रेफरेंस साइट करने हैं वाइल राइटिंग।